आज भी हम करने वाले हैं आरट में इंटी पीसी में जो आपके जीगे के क्वेश्चिन पूछे जा रहे हैं इसका पार्ट नमबर फाइब करेंगे ठीक है इससे पहले अल्रेटी हम लोग ने चार पार्ट अप्लोड कर ली हैं अगर आपने यह नहीं देखियो तो में डिस्क सारी क्वेश्चिन जो है वो रिपीट हो रहे हैं एक्जाम में अगर हम शिफ्ट के अकॉर्डिंग देखी तो आइंड आप लोगों को यह भी पता चलेगा कि किस टापके क्वेश्चिन आरवी में पूछ जा रहे हैं ताकि आपके एक्जाम में जी के वाला सब्जेक्ट टोड़ा स्कोरिंग बन सके तो इसी के साथ आज की वीडियो को भी शुरू करते हैं जो भी मैं वीडियो में एक्स्टर फेक्ट भी बताती हूं वह भी आप लोग सुनें चाहे तो उसे नोट कर लें चाहे उसे ध्यान नखें ठीके पीडिएफ मिल जाएगा आपको मेरे ट लात्विक विभाग के महनी देशा कौन थे मतब जब हडपा की खुदा ही चल रहे थे तो उस टाइम पर जो आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट होता इसके डारेक्टर जनरल कौन दे तो आंसर हो जाएगा सर जॉन हुबर्ट मार्शल ये हैं आपको जो आप फोटो देख र के विभाएं थे ठीक जैन रहेगा थे झान रहे हैं थोड़ा सा आप लोगे दों टारव करदा वदात ही मतबलत क्थे के तो ठीक है मोहन जो डूडो की खोच कब की गई थी सो मोहन जोदुरो की खोच करी गई थी 1922 में और ये खोच करी किसने थी आंसर आपसे ये भी पूछ सकते हैं तो ये करी थी राखल दास बिनरजी ने लेके नाम ध्यान रहेगा ना राकल दास बनर जी के द्वारा मोहन जोदुरो की खोच की गई थी मोहन जोदुरो पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंदू रदी के तर्ट पर इस्ते थे ओके ये भी आप लोग इसे पूछ सकते हैं न कहां पर इस्ते थे तो वो भी ध्यान लखेंगे अगला कोशन दिखो है रास्ट पती को भारती सम्विधान के किस अनुचेत के तहस चामाधान की शक्ती प्राप्त है मतलब वो अगर माली जी किसी को फांसी तक की सजा हो गई ना तो प्रेजिरेंट उसको क्या कर सकते हैं माफ कर सकते लेकिन ऐसा कौन से आर्टिकल में बोला गया है तो आर्टिकल नमबर 72 ठीक है जान रहेगा ना इस आर्टिकल डारेट आर्टिकल से ऐसे ही कोशन बन रही है तो में में जो आर्टिकल से वो आप लोग ज़रूर याद करके जाए नेक्स्ट कोशन है सही तो रास्ट के द्वारा स्वास्ते के सम्मंद में कौन सा संगटन कारे करदा है तो United Nation का WHO यानि World Health Organization हिंदी में से बोलते हैं विश्वे स्वास्तिय संगटन अगर हम इसकी formation की बात करें तो ये कब फॉर्म होगा था ये फॉर्म होगा था 7th of April 1948 को और सेकंड चीज इसका headquarter पूछ सकता है इसका headquarter कहां पे है जेनेवा स्वीजर लेंड में इसका headquarter है तो ये तीनों चीज़ों में से आप लोगों से कोई सा भी question बन सकता है अगला question ने देखो कौन से ऐसा Swedish tennis player है जिसने 5 बार लगातार Grand Slam US Open tournament जीता है देखो जो Grand Slam tournament होते हैं उसमें 4 tournament आते हैं जिन में से एक है US Open तो कौन से Swedish खिलानी है नाम है इनका Rosa Federer ठीक है Rosa Federer है इन्होंने 2003 से लेकर 2007 तक लगातार 5 बार इन्होंने US Open का title जीता है तो ये आप लोगों को व्यान रखना है ठीक है ये Swedish tennis player है ठीक है अगला देखो मैं पस क्या question है प्रत्थम महीला लोकसबा speaker को थी अब देखो चलो मैं इसी के साथ na grand slam आया तो एक current के questions discuss कर लेती हूँ ठीक है इस बार देखो जो grand slam tournament हुए ना वो तीन हुए है एक तो हुआ है French Open French Open में अगर हम बात करें तो men's title जीता है किसने राफेल नदाल ने यहां से सुनते रहेगा revise करते रहेगा और इसी में ही अगर हम women's की बात करें तो Ega Swetek ने जो है वो women's में जीता है ठीक है इसकी बात अगर हम US Open की बात कर लेते हैं तो US Open में Dominic Thiem men's category में and women category में Naomi Osaka और अगर हम बात करें Australia Open की ठीक है Australia Open men's में जीता है नोवाक, जोकविश ने और women's में किस ने जीता है Sophia Kennan ने तो तीनों में आपको discuss कर लिए तो तीनों आप दिहान रखेगा So first लोकसबा speaker woman में कौन थी? Meera Kumar ठीक है आप लोगों कोई पता होगा So इन्होंने जो अपना जो काम कारेकल समाला था 2009 में समाला था और 2014 था किनोंने इस पत पर काम किया था ठीक है उसके बाद सुमित्र महाजन रही थी जो second woman लोकसबा speaker थी वो 2014 में appointed 2019 तक उनका कारेकाल रहा था तो यह आप ध्यान रखेंगे इस ताइम प्रेजेंट में लोकसबा स्पीकर कौन है तो वो है ओम बिरला तो यह आप लोगों को बारबर रिवाइस करने से सीजेश याद हो जाएंगी आप लोगों को रटने के जरूत बिल्कुल ने पड़ेगी ठीक है तो बारबर रिवाइस करो अगला कुशन है भारत का सबसे लंबा जो राजमान के वो कौन सा है तो नेशनल हाइवे 44 यह अगर हम बात करें तो कहां से कहां तक है तो जम्मो कश्मीर के श्रीनगर से लेके यह तमिलाडू के कन्या कुमारी तक है और इसकी टोटल लंबाई कितनी है 3745 किलो मीटर सो कुछ भी पूछ सकते हैं कहां से कहां तक है टोटल डिस्टेंस और इसका नेम ठीक है एनच 44 को पहले एनच 7 भी बोला जाता था सो ध्यान लखेंगे आगला कोशन देखो क्या है मोतियो का शहर किस शहर को कहा जाता है सो हेद्रवाद को कहा जाता है मोतियो का शहर इसको एक और नाम से जानते हैं इसको निजाम का शहर भी कहा जाता है तो दोनों नाम इंपॉर्टेंट हैं सो ध्यान रखना होगे जो भी एक्स्राफेक्ट होते हैं साथ साथ में कोशन के कवर अप करते चलेंगे अकला है प्रधान मंत्री उज्जोला यूजना की शुरुवात कब की गई थी एक मैं 2016 को यूपी के बलिया जिले से इसके शुरुवात की गई थी ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है इसमें क्या किया जाता है जो गरिवी रेखा से नीजर जीवन यापन करने वाले परिवार है उनकी महीला सदस्यों को यहाँ पर फ्री में या फिर आप गयो रियायती दरोपर LPG कनेक्शन्स दिया जाता है ठीके इसी कहते हैं प्रधान मंत्री उज्जोला यूजना ओके कौन से अगर मंत्राले बोलें तो यह पेट्रोलियम इवन प्राकरती गैस मंत्राले के अंडर में काम करती है यूजना तो यह एक्स्रा फेक्ट जियान रखेंगे नेक्स्ट कॉश्चिन इस प्रथम रोबोर्ट जिसे मानफ कर दरजह दिया गया है बहुत न्यूस में देखा होगा अपने इसका नाम क्या है सोफिया मतलब यह पूरी तरीके से आप जो भी से क्वेश्चिन करोगे पूरा तरीके से यह इसी तरीके से जवाब देगी जैसे कोई इंसान से बात कर रहे हो ठीके थोड़े बहुत एक्सप्रेशन भी देती है जैसे हसना थोड़ा सा जैसे हम अपनी पल के जपकाते है तो इसलिए इसको मानफ कर दरजह दिया गया है और अगर हम बात करें सोफिया रोबोट को मानफ कर दरजह कब दिया गया था 2017 में सौधी अरब के द्वारख ठीके ध्यान लेकना है और अगर हम बात करें हमारे इंडिया का जो पहला हीमनोइड रोबोट है क्योंकि इंडिया का तो नहीं है न और इंडिया का अगर पूछा जाएगा काफी इस तरीके के कोशन अकला है देखो यूनिट से याद करके जाना बहुत जादा यूनिट से कोशन पूछ रहे हैं हार एक शिफ्ट में एक दो कोशन आ रहा है जो यूनिट से सो इसमें पूझा है इलेक्ट्री करेंट की यूनिट क्या है सो एंपियर ठीक है एंपियर जिहान रखना है इलेक्ट्री करेंट की यूनिट है वोल्ट मीटर किसके मापनी का उपकरन है मतलब जो वोल्ट मीटर एक्यूपमेंट है उससे हम क्या मीजर करती है उससे इलेक्ट् वो मद्दे सागर से जोडती है ठीक है बड़े नेक्स्ट कोशन पे भारत में वर्थमान में कितने बायसफर रिजर्व है ये वाला कोशन बहुत बार पूछ लिया है बायसफर रिजर्व पे मैं अल्रडी वीडियो अप्लोट कर चुगी है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो ना जलती सिजाए अभी देखें क्योंकि वो आपके एक्साम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा ठीक है इस टाइम प्रेजन में भारत में 18 बायसफर रिजर्व है जिसमें से 12 बायसफर रिजर्व शामिल है युनेसको के मैन एंड वर्ड प्रोग्रा में ठीक है जो युनेसको उसके लेस्टो में शामिल है कितने बारा यह ध्यान लखीगी ठीक है अगर हम बात करें जो बारवे नंबर का बायसफर रिजर्व है जो शामिल किया गया है उसका नाम क्या है तो उसका नाम है पन्ना पन्ना बायसफर रिजर्व जो की सबसे सबसे पहला बाईसफर, नील गिरी बाईसफर रिजर्व है, तो पहला ध्यान रख लो और लास्ट ध्यान रख लो, ठीके, पहला कौन सा है, नील गिरी, ये दो पूछे जा सकते हैं, फोस्ट एड लास्ट और बाकी 18 और UNESCO के लिस्ट में 12 ये सारे ध्यान लगेंगे अगला है विदी के समक्ष समानता किस अनुचेद में वर्नित किया गया है विदी के समानता का बोला किया है अनुचेद नमबर 16 नहीं है और इसके बाद अनुचेद नमबर 15 की बात करें तो उसमें बोला गया है कि धर्म जाती लिंक जर्मिस्थान के अधार पर बेद्वाव नहीं किया जाएगा 16 में बोला गया है कि लोग नियूजन के अफसर में समानता मिलेगी 17 में बोला गया है कि और स्परशेता का अन्त होगा जो चुअचुद वाली बात कही जाती है एडीन में बोला गया है उपादियों का अन्त होगा तो ये कुछ मैंने आर्टिकल्स बताएं बाकि आप लोग आर्टिकल्स को जो में में है वो याद करके जरूर जाए नेक्स्ट है गूगल के सीओ कौन है सुन्दपिचाई गूगल के सीओ है और गूगल के फाउंडर कौन है लेरी पेच और सरजे ब्रेन ने गूगल के स्थापना करी थी 1998 में लाल बाहदो शाष्ट्री की समाधी का नाम क्या है तो इनकी समाधी का नाम विजय घाट है और ये कहां पे है नई दिल्ली में है इसके बाद है शक्ति इस्थल किसकी समाधी का नाम है देखो दो तरीगे से कोईशन बन सकता है आपको नाम दे देंगे और उनकी समाधी का नाम बताना होगा एक तो ऐसे और समाधी का नाम देगे पूछ लेंगे किसकी समाधी है तो इसमें पूछ है कि इंद्रा गांधी की समाधी का नाम क्या है तो क्या है शक्ति इसल किसकी समाधी है इंद्रा गांधी की ठीक है आमाशे में कौन सा अमल बनता है मतलब हमारे जो स् का नाम किया है hydrochloricte armel जो हम इस form में लिखते है HCL की form में चम्पारन सत्यागर्य कब हुआ तो चम्पारन सत्यागर्य हुआ था मध 1917 में याद रहेगा न कि चम्पारन सत्यागर्य कब हुआ था नाइन्टीन सेविंटीन में जम्पारण सत्यागरे हुआ था ओके चलो अगला कुछ देखो क्या है प्रधान मंतरी सुरक्षा भीमा योशना की शुरुवात के शहर से की गई थी तो इसकी शुरुवात जो की गई थी वो कॉलकाता से की गई थी यह आपको ध्यान रखना है क इसके प्रधान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना, अगर हम बात करी है कि तो एक तरीके की दुरघटना योजना किसा आपकी मालो म्रत्य हो गई या फिर किसी की एक्सिरेंट में आप अपंग हो गई तो आपको दो लाग रुपे या फिर अगर आपकी जो अपंगता है उसके आधार पर आपको राशित दी जाएगी इसके जो आयू सीमा रखी गई है 18 से लेके 70 इयर्स तक इसमें एज जो है वो रखी गई है इस साल इस योजना का जो आपको प्रीमियम भरना होता है वो मात्र 12 रुपे पर इयर भरना होता है सिर्फ ओके तो ध्यान लखेंगे इसक से कोई बैठग होती है तो कौन बुलाता है इस बैठग को सो प्रेजिडेंट बुलाती है और उस बैठग को भंग करने का काम भी यानि उसको स्थागित करने का काम भी किसके पास होता है रास्ट पती जी के पास ही होता है अगला है आगरा के लाल के लिए का निर्माड किस ने घरवाया था तो अकबर के द्वारा 1565 में इसका काम शुरू हुआ था और कम्प्लीट हुआ था 1573 में ठीके तो यह आपको ध्यान रखना है अकबर के द्वारा इसका अर्माण किराये गया था अगला है जरवादिक रेलवे लाइन जो है वो किस राज्य में है तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़ादा रेलवे लाइन के रूट डले हुए है अगला है दुत्य परमाणू परिक्षन कहां पे हुआ था यह हुआ था पोखरन और पोखरन कहां पे है राजस्तान में है इसका जो परिक्षन किया गया था ना वो 1998 में किया गया था और जो पहला परम जाता है सू मतब इसका second नाम है myopia English में तो इसको myopia ही बोलते है बढ़ आपको हिंदी में ऐसी लिखा जाएगा निकरदश्टी दोश ठीक है तो इसको बोला जाता है myopia इसमें कौन से lens का use किया जाता है ये भी पूर सकते हैं तो इसमें आवुतन lens का use किया जाता है ज्यान लखेंगे अगला है पीछे की ओर से उड़ने वाला एक मातर पक्षी कौन सा है जो पीछे की तरफ से उड़ता है तो hummingbird और एक और चीज ज्यान लखे hummingbird की कि ये सबसे smallest bird भी कहलाई जाती है सबसे चोटी bird है hummingbird और सबसे बड़ी bird कौन सी है शतुर मोर्ग अगला है करो या मरो का नारा किस ने दिया था सो महत्मा गांधी जी के द्वारा ये नारा दिया गया था 1942 में जब भारत छोड़ो अंदोलन चल रहा था उस दौरान ये नारा गांधी जी के द्वारा दिया गया था हॉर्ण बिल फेस्टिवल कौन सी स्टेट में काफी जादा फेमस है सो ये नागलेंड में बनाया चाता और नागलेंड के गापिटल क्या है कुहिमा अगला है अल बरुनी भारत किस के साथ आया था या इसे बूसकते के किस के समय में अल बरुनी भारत आया था सो महमोद गजनवी के समय में भारत आया था ग्यारवी सदी में जो भी एक्स्ट्रा फेक्ट्स होते है वो हम ध्यान लगेंगे अल बरुनी का अगर हम बात के लिए जर्ण मिस्थल कौन सा है तो उजबे के स्तार में इसका जर्ण मिस्थल है और महमोद गशनवी के सीना के साथ ये भारत जो है आया था अकला है भारते संसत के पहली बैठक कब हुई थी सो ये हुई थी 13 माई 1958 को और अगर हम भारत के आम चुनाव की बात करें तो सबसे पहले आम चुनाव भारत में कब हुए थी 17 अफ एप्रेल 1952 को ठीक है जब प्रतम लोगसभा का गड़न किया गया था और इस तोरान भारत में सबसे पहले आम चुनाव किये गए थी अगला कुश है ने राष्टे लोगसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं यहाँ पे राष्टे नहीं है सौरी हाँ पे है प्रेजिडेंट यानि हमारे राष्टपती लोगसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं अर्लि दो सदस्युकों और यह दो सदस्युकों, और यह दो सदस्य होते कौन है, एंगलो इंडियंस यह कही जाती है, ठीके, जब रास्टती के चुनाव में वोटिंग की बात होती है, तो यह दो परसं नहों है, यह वोटिंग में भाग नहीं लेती हैинов यह न उन具ह दिहान की गई थी, ध्यान लखेंगे एक बात इंपोर्टेंट है पहले इसको न योजना आयोक के नाम से जाना जाता था, इसके साफ़ना योजना आयोक की कब हुई थी, 2014 में, फिर योजना आयोक को खत्म किया गए और इसके साफ़ना 1950 में की गई थी, ठीक है 1950 में, और इसको खत्म करके एक चनुरी 2015 को नीती आयो की गोश्टा करी गई और अगर हम बात करें वर्तिमान में नीती आयो के चेरपरसन कौन है नरेंदर मोदी जी क्योंकि इसके चेरपरसन होती है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर वाइस चेरपरसन कौन है राजीव कुमार और इ इनी फाला पहला देश कौन सा बना नीदरलैंड्स और बात कब दी गई थी 2001 में दी गई थी भारत में पहली मेट्रो कहां चली थी कॉलकाथा में पहली मेट्रो चली थी 1970 के दशक में और दिली में कब शुरू हुई थी ुझी में तो 2002 से ही शुरू करी गई कई है उके परता है सो जो कारकुरम रेंज है ना भारत और पाकिस्तान के बीच में जो नियंत्रण रेखा है उसके पास लद्धाक में इस्तित है शियाजीन ग्लेशियर सो वो सबसे हाइस्ट बेटल ग्राउंड है नेक्स्ट है आयम नो मसीह किताब किसके उपर लिखी गई है सो यह है कि कोवेड में उने कितना चछे से काम किया है लोगों के लिए सारे चेसे यहाँ पे बताई गई है ठीके सो यह थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हम लोगों ने डिसक्स किया आरार बें टिपी सी के कुछ इंपॉर्टेंट जी के और भी मैं पार्ट लेके आतीर होंगे time to time and इसके इलावा strategies के topics भी चलते रहेंगे current भी चलता रहेगा सब कुछ आपके लिए यहाँ पर दिया जाएगा बस आपको क्या करना है logic partial को support करना है उसे आगी लेखे जाना है और इस family को और भी जादा बढ़ाना increase करना है ठीक है इतना काम आप करी सकते हैं तो जले फिर मिलेंगे हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो